अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है। मैं आपको बता दूं कि आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं class 10 chapter 7 coordinate geometry. तो हम यहां पर नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं coordinate geometry, जो आपके फर्स्ट टर्म में आएगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस चैप्टर में क्या-क्या है। इस चैप्टर में 7.1 एक्सरसाइज जो है, एक्सरसाइज 7.1 वो टोटली डिपेंड है डिस्टेंस फॉर्मूले के ऊपर, distance formula. And exercise 7.2 है वो डिपेंड है आपके पास ऊपर सेक्शन फॉर्मूले के ऊपर डिपेंड है, ठीक है। दूसरा है सेक्शन फार्मूला, और एक्सरसाइज 7.3 जो है वो है एरिया ऑफ ट्राइंगल। तो यहाँ मैं आपको बता दूं कि distance formula and section formula आपके सिलेबस में है और एरिया ऑफ ट्राइंगल एलिमिनेट हो गया है। तो एरिया ऑफ ट्राइंगल एलिमिनेट होने, हो जाने के बाद coordinate geometry में सिर्फ दो एक्सरसाइज बच गई, सिर्फ दो फॉर्मूला बच गए और ये चैप्टर आपके लिए दाएं हाथ का खेल हो गया, ठीक है। आप सिर्फ दो फॉर्मूला याद कर कर और उसका इंप्लीमेंटेशन किस तरह होता है ये देखकर आप पूरा चैप्टर कंप्लीट कर सकते हैं। पूरा चैप्टर में आप 100% मार्क्स अचीव करते हैं, कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं इस वीडियो में आपको क्या मिलने वाला है। इस वीडियो में हम देखेंगे distance formula and question based upon distance formula. जितने भी एक्सरसाइज में क्वेश्चन है, इंट्रोडक्टरी वीडियो है ये, क्योंकि इंट्रोडक्टरी वीडियो में हम सबसे पहले कॉन्सेप्ट को डिटेल में पढ़ते हैं और कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस्ड जितने भी एग्जाम्पल्स होते हैं एनसीईआरटी के वो सारे डिटेल में हम एक्सप्लेन करते हैं। यहाँ मेरा मकसद कॉन्सेप्ट को क्लियर करना होता है, इसीलिए मेरी videos थोड़ी सी लंबी होती हैं। अगर आप चाहते हैं तो जाकर छोटी-छोटी videos जो 5-5 10-10 मिनट की बहुत videos पड़ी हैं, 15-15 मिनट की, जिसमें अच्छा ऐसी भी videos पड़ी हैं complete chapter in one go, complete chapter, ठीक है, क्विक रिवीजन, अगर आप चाहें तो वो जाके देख, देख सकते हैं। अगर आपको लगता है कि एक घंटे में कॉन्सेप्ट समझ आ सकता है तो 8 चैप्टर आ रहे हैं बस फर्स्ट टर्म में, 8 घंटे में आप पूरा सिलेबस ख़त्म कर सकते हैं, यानी एक दिन के लिए की आपको ज़रूरत है बस, एक दिन में आपको लगता है अगर आप पूरा चैप्टर ख़त्म करने के बाद अचीव कर सकते हैं good marks in first term, तो आप वो जाके देख सकते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कोई भी कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए टाइम चाहिए होता है, उसके पीछे की हिस्ट्री चाहिए होती है, आपको उसको समझना होता है, आपको उसको उतारना होता है अपने अंदर के कॉन्सेप्ट क्या कह रहा है। जब तक आप वो नहीं समझेंगे तब तक आप उसको डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चंस में इंप्लीमेंट नहीं करेंगे, आप फंस जाएंगे। तो ये याद रखिएगा, मैं तब तक वीडियो बनाता हूं तब तक वीडियो इसलिए लंबी जाती है जब तक मुझे समझ में आता है कि कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ या नहीं। और मैं ध्यान में रखता हूं कि वो स्टूडेंट्स जो फर्स्ट टाइम इस कॉन्सेप्ट को देख रहे हैं, पहली बार ये बात सुन रहे हैं, उनके भी समझ में आनी चाहिए, इसलिए मेरी videos लंबी हो जाती हैं। चलिए शुरू करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन का बटन जरूर दबा देना। चलिए शुरू करते हैं IM CLASSES की अगली क्लास।
तो students class 10th coordinate geometry शुरू करने से पहले हम देख लेते हैं कि क्लास 9th में हमारे साथ क्या हुआ था। क्लास 9th में हमने कुछ पढ़ा है या नहीं coordinate geometry में, ठीक है। थोड़ा सा रिवीजन कर लें, coordinate geometry की थोड़ी हिस्ट्री पढ़ लेते हैं अभी तक जो हमने पढ़ा है। क्लास 9th में आपने क्या पढ़ा है? एक तो क्लास 9th में आपने पढ़ा था कार्टेशियन सिस्टम। आपको पता है कार्टेशियन सिस्टम किसे कहते हैं? वही एक्स एंड वाई वाला सिस्टम, यानी ये एक एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है, यानी दो कोऑर्डिनेट, यानी टू डी में आप किसी भी लाइन को, किसी भी फिगर को टू कोऑर्डिनेट, अ, टू डी में अगर आप उसको ड्रॉ करेंगे या रिप्रेजेंट करेंगे तो एक्स और वाई कोऑर्डिनेट्स में रिप्रेजेंट करेंगे। अब हमने क्या पढ़ा था, आपको ये पता था कि ये एक्स एक्सिस है, एक्स एक्सिस के this side positive X axis है and this side negative X axis है। वाई एक्सिस अपवर्ड जो है पॉजिटिव है एंड डाउनवर्ड निगेटिव है, ठीक है। जब 1 2 3 4 5, ये है minus one minus two minus three minus one minus two minus three और ये 1 2 3 4, इस तरह से आपने पढ़ा था। तो दूसरी चीज़ हमने क्या पढ़ी थी, यहाँ पर कुछ पॉइंट लिख लेते हैं जो मैं आपको याद दिला दूं। अगर P कोई एक पॉइंट है वो आपको डिनोट करना है अपने कार्टेशियन सिस्टम में, यानी x और y coordinates उसके आपको चाहिए डिनोट करने के लिए। तो सबसे पहला कोई जो पॉइंट होता है, मैं यहाँ पर आपको दिखा दूं फाइव, अ, थ्री डैश फाइव, अगर ये आपके पास पॉइंट है, यानी पहला जो नंबर होगा वो x coordinate होगा, ठीक है, x coordinate. दूसरा जो होगा y coordinate होगा, तभी आप इसको डिनोट कर सकेंगे, तभी आप P point को रिप्रेजेंट कर सकेंगे यहाँ पर, ठीक है। और पहला जो होता है x coordinate, इसका एक डिफरेंट नाम भी है जिसको कहते हैं एब्सिसा, एब्सिसा एंड y को कहते हैं आप ऑर्डिनेट। तो फर्स्ट नंबर एब्सिसा से रिलेटेड होगा, सेकंड नंबर जो होगा वो आपका ऑर्डिनेट होगा। आगे चलते हैं, एब्सिसा एक्चुअली रिप्रेजेंट क्या करता है, यानी अगर कोई पॉइंट है 3 5, तो ये 3 क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, यहाँ पर लिख लीजिए प्लीज इसको, ठीक है। इसके ऊपर आपके एमसीक्यूज भी आ सकते हैं, हम देखेंगे किस तरह आएंगे। एब्सिसा एक्चुअली रिप्रेजेंट करता है distance of point P from Y axis. अभी सिर्फ इसको लिख लीजिए, हम यहाँ पर देखेंगे कि किस तरह ऑर्डिनेट क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, distance of point P from X axis, यानी जो आपका एक्स कोऑर्डिनेट है वो distance from Y axis represent कर रहा है, और जो वाई कोऑर्डिनेट है वो distance of P from X axis represent कर रहा है। अब अगर ये हमें बात समझ में आ गई तो एक चीज़ और यहाँ पर छोटी सी हम लिख सकते हैं, यहाँ पर एक पॉइंट मैं लिख रहा हूँ, इसको नोट कर लीजिएगा, distance can never be negative value, ठीक है। Distance can never be negative value, ठीक है, डिस्टेंस की वैल्यू कभी भी निगेटिव नहीं होती, ये हम जानते हैं। यानी अगर आपके पास पॉइंट यहाँ पर दे रखा है थ्री माइनस फाइव, तो आप ये नहीं कहेंगे कि distance from x axis is minus five, क्योंकि वाई आपको क्या दिखाता है, distance of from distance from x axis, तो ये प्लस वैल्यू ही होगी, यानी डिस्टेंस फ्रॉम एक्स एक्सिस जो है फाइव ही होगा, ये याद रखिएगा। अब इसको रिप्रेजेंट करते हैं, पी थ्री डैश फाइव को आप कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, थ्री कॉमा फाइव को one two three four five, one two three four five. अभी हम वो पढ़ रहे हैं जो आपने क्लास नाइन्थ में देखा था, क्लास नाइन्थ में पढ़ा था, उसका रिवीजन कर रहे हैं ताकि आपको याद आ जाए, ठीक है। तो आपको रिप्रेजेंट करना है, हमने क्लास नाइन्थ में रिप्रेजेंटेशन ऑफ द पॉइंट भी देखा था थ्री एंड फाइव को। पहला पॉइंट क्या है, एब्सिसा यानी एक्स कोऑर्डिनेट, तो यहाँ से हम चलेंगे थ्री तक, वन टू थ्री, यहाँ पर आ गए आप। दूसरा पॉइंट है आपका फाइव जो कि वाई एक्सिस पर है, ये पॉइंट वाई एक्सिस पर है, तो वाई एक्सिस से सीधे आप जाएंगे और इसको मिला देंगे, रेक्टेंगुलर एक बन जाएगा शेप, और ये वाला पॉइंट जो होगा ये पॉइंट होगा P, यानी थ्री डैश थ्री कॉमा फाइव। अब मैंने आपको बताया था कि एब्सिसा क्या रिप्रेजेंट करता है, डिस्टेंस फ्रॉम वाई एक्सिस। ये देख लीजिए, इस पॉइंट का डिस्टेंस वाई एक्सिस के कितना दूर है, डिस्टेंस कितनी है, ये है, यानी this distance is equal to this distance. ये दोनों डिस्टेंस बिल्कुल एग्जैक्टली इक्वल है, पैरेलल लाइंस है, पैरेलल लाइंस के बीच की दोनों डिस्टेंस है, तो दोनों डिस्टेंस बिल्कुल इक्वल है। यानी ये जो यूनिट है आपके पास थ्री यूनिट, वन टू थ्री, ये जो थ्री है ये डिस्टेंस है फ्रॉम वाई एक्सिस। अब ये यूनिट है आपके पास एक्स कोऑर्डिनेट वाली, ये डिस्टेंस ऑफ द पॉइंट है फ्रॉम एक्स एक्सिस, यानी ये डिस्टेंस एंड ये डिस्टेंस बिल्कुल इक्वल है। तो ये हमने यहाँ पर देख लिया कि ऑर्डिनेट क्या है, distance of point P from x axis, और एब्सिसा है distance of point P from y axis. ये याद रखिएगा, आपके, आपके, अ, एग्जाम में इसके ऊपर एमसीक्यूज आ सकते हैं। चलिए, हमने ये देखा था और हमने क्या देखा था क्लास नाइन्थ में, लगभग हमने सारी चीज़ें यहाँ पर देख ली। अच्छा, एक चीज़ और है यहाँ पर, एक चीज़ यहाँ पर क्या है कि पूरा एक्स एक्सिस जितना भी है, ठीक है, minus infinity to plus infinity, पूरे एक्स एक्सिस पर वाई जीरो होगा, ये आप नोट करके लिख लीजिएगा, ठीक है। पूरे एक्स एक्सिस पर वाई जीरो होगा और वाई एक्सिस पर क्या है आपका, एक्स जीरो होगा, ठीक है। यानी अगर मैं यहां पर बनाऊं कार्टेशियन प्लेन यहाँ पर बनाऊँ, X axis and Y axis, यहाँ पर जितने भी पॉइंट्स मौजूद हैं, ये वन टू थ्री, तो ये पॉइंट आपके पास होगा थ्री ज़ीरो, यानी y वाला कोऑर्डिनेट हमेशा ज़ीरो होगा, y is equal to zero होगा। यहाँ पर x is equal to zero होगा पूरे y axis पर। यानी यहाँ पर अगर कोई पॉइंट है, ये मैं यहाँ पर एक निगेटिव वैल्यू ले लेते हैं, वन टू थ्री फोर, ये सब negative, negative one, negative two, negative three, negative four. अगर ये आपके पास पॉइंट है तो पहले x ज़ीरो फिर y फोर, ये पॉइंट होगा। और आपको पता है कि जहां x axis और y axis दोनों मीट करती हैं, ठीक है, वो क्या कहलाता है आपको, ओरिजिन कहलाता है वो पॉइंट। और दोनों ओरिजिन पर x और y दोनों ज़ीरो होते हैं। तो ये बहुत ही ध्यान रखिएगा, याद रखिएगा कि x axis पर, पूरे x axis पर y की वैल्यू ज़ीरो होती है और पूरे y axis पर x की वैल्यू ज़ीरो होती है। और इसी इंट्रोडक्शन के साथ अब हम आगे चलते हैं और देखते हैं अपना Distance Formula और उसके ऊपर बेस एग्जाम्पल्स। चलिए दोस्तों, अब यहाँ पर देखते हैं Distance Formula, और बहुत ध्यान से Distance Formula को देखिएगा क्योंकि एक ही फॉर्मूले के ऊपर पूरी एक्सरसाइज बेस है। एक फॉर्मूला आपको याद हो गया, पूरी एक्सरसाइज आप खटाक से कर लेंगे, सिर्फ आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए mathematics की। Distance Formula क्या कहता है, अगर आपके पास दो पॉइंट है, ये P है और यहाँ पर कुछ दूरी पर आपके पास Q point है। P के कोऑर्डिनेट है x one y one, Q के कोऑर्डिनेट है एक्स टू वाई टू। तो अगर P से Q के बीच की आप डिस्टेंस निकालना चाहें तो Distance Formula से निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे? P और Q की लेंथ निकालने के लिए आपके पास फॉर्मूला है under root x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square. देखा कितना आसान फॉर्मूला है, बहुत ही इजी फॉर्मूला है और इसी इजी फॉर्मूले के ऊपर बेस पूरी एक्सरसाइज है। अब आप कहेंगे सर इसको याद करने का कुछ तरीका तो बताएं, ठीक है, याद करने का तरीका इसका बहुत आसान है। पी क्यू, पी क्यू का मतलब जो सेकंड वाला वर्ड है यानी क्यू माइनस पी कर देना है, क्यू के कोऑर्डिनेट जितने भी हैं माइनस पी कर देना है। याद रखिएगा एक्स के कोऑर्डिनेट्स आपस में सब्ट्रैक्ट होंगे, y के कोऑर्डिनेट आपस में सब्ट्रैक्ट होंगे, y के कोऑर्डिनेट x के कोऑर्डिनेट से सब्ट्रैक्ट करने की गलती बिल्कुल भी नहीं करिएगा आप, ठीक है। जहां पर भी डिस्टेंस अगर आपके पास ए बी की डिस्टेंस निकाल ली है तो b माइनस ए यानी coordinate of B minus coordinate of A, ठीक है। इसी तरह सी डी की डिस्टेंस निकाल ली है तो d माइनस सी, आगे वाला जो पॉइंट है उसकी डिस्टेंस माइनस उसके कोऑर्डिनेट माइनस पीछे वाला जो पॉइंट है उसके कोऑर्डिनेट। अब यहाँ पर देखने वाली चीज़ ये है कि यहाँ पर स्क्वायर है। मैं अगर यहाँ पर आपको दिखाऊं कि 5 माइनस थ्री होल स्क्वायर क्या होता है, 5 माइनस थ्री यानी 2 स्क्वायर, तो ये होगा 4। अगर मैं इसको पलट दूं, यहाँ पर कर दूं 3 माइनस फाइव होल स्क्वायर, तो ये क्या होगा, 3 माइनस फाइव माइनस टू होल स्क्वायर। अभी माइनस टू का होल स्क्वायर भी प्लस फोर होता है ना, माइनस का स्क्वायर प्लस होगा, ठीक है।
तो यहाँ पर देखने वाली चीज़ ये है कि इसको हम x1 one minus x two भी लिख सकते हैं। अगर मैं इसको लिख दूं यहाँ पर, ठीक है, और अगर मैं इसको यहाँ पर लिख दूं x1 one minus x two, जैसे यहाँ देखा था five minus three and three minus five whole square, answer same आएगा, तो यहाँ भी आंसर बिल्कुल सेम आएगा, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पर लिख दिया, इसका क्या मतलब हो गया यहाँ पर, ठीक है, इसका मतलब क्या हो गया, जो x2 वाले कोऑर्डिनेट हैं उसमें से x1 वाले कोऑर्डिनेट में से x2 वाले कोऑर्डिनेट घटा रहे हैं, इसमें से ये घटा रहे हैं। तो यानी अगर मैं इसको इसके हिसाब से लिखूं तो क्या इसको QP नहीं लिख सकता मैं, यानी P minus Q, P minus Q, P वाले कोऑर्डिनेट माइनस Q वाले कोऑर्डिनेट। आपको पता है डिस्टेंस, यहाँ से यहाँ की डिस्टेंस और यहाँ से यहाँ की डिस्टेंस बिल्कुल इक्वल होगी, P की P Q is equal to Q P होगा। तो कहने का मतलब ये हुआ कि कौन से कोऑर्डिनेट किस में से घटा रहे हैं मैटर नहीं करता, x के कोऑर्डिनेट का डिफरेंस माइनस y के कोऑर्डिनेट का डिफरेंस, दोनों का होल स्क्वायर के बाद एडिशन करने के बाद आप स्क्वायर रूट ले लेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। इसको अगर मैं जनरल फॉर्म में यहाँ लिखना चाहूँ तो यहाँ लिख सकता हूँ कि डिफरेंस, ये मैं खुद अपने पास से बना रहा हूँ, difference between x coordinate whole square plus difference between y coordinate whole square. तो अब बताइए इससे आसान कोई हो सकता है फॉर्मूला, किसमें से किसको घटाना है, सिर्फ x के में से x और y में से y, x coordinates में से x coordinate, y coordinate में से y coordinate, दोनों का डिफरेंस लेंगे, difference of x coordinate, difference between y coordinate. अब आपका पॉइंट कुछ भी हो, यहाँ पर आपको लेंथ आ जाएगी दो कोऑर्डिनेट, दो पॉइंट्स के बीच की। अब यहाँ पर चेक करने वाली बात यह है कि ये तो दो पॉइंट के बीच की डिस्टेंस आ गई। अब Distance Formula, अगर कोई एक पॉइंट है उसकी डिस्टेंस ओरिजिन से हम निकालें, मान लीजिए ये पॉइंट है x एंड y और डिस्टेंस निकालनी है फ्रॉम ओरिजिन, ठीक है। ओरिजिन आपको पता है, ओरिजिन के पॉइंट्स क्या होंगे, जीरो जीरो होंगे कोऑर्डिनेट ओरिजिन के, x भी जीरो है यहाँ पर, y भी जीरो है, ये x axis है, ये y axis है। तो डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन कैसे निकालते हैं, इसका डायरेक्ट फॉर्मूला याद कर लीजिए, डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन, ठीक है। डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन यानी P, origin को अगर हम O मान लें तो PO की वैल्यू क्या होगी, अंडर रूट इसके जो कोऑर्डिनेट हैं सिर्फ उसका स्क्वायर करके प्लस करने के बाद अंडर रूट ले लीजिए, यानी सिर्फ P के जो कोऑर्डिनेट है उसका स्क्वायर, यानी P minus x minus zero whole square x ही होगा, y minus zero whole square y ही होगा। तो यहाँ पर डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन का फॉर्मूला ये है, जिस भी पॉइंट की डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन निकालना है उस पॉइंट के कोऑर्डिनेट का ही स्क्वायर आपको करना है। ठीक है, तो स्टूडेंट्स वीडियो को पॉज करके इसको उतारिए और उतारने के बाद अब हम देखेंगे इसके कुछ एग्जाम्पल्स और वहां पर कैसे हम Distance Formula को इंप्लीमेंट करते हैं।